The Brand Gap How to Bridge the Distance Between Business Strategy and Design By Marty Normier एक बहतरीन ब्रांड बनने के लिए स्ट्राटजी और क्रेटिविटी को मिला कर ब्रांड गाप कम करना पड़ता है क्या आप सोच सकते हैं कि कोककोला ब्रांड की वाल्यू 70 बिलियन डॉलर्स है यानि कम्पनी की टोटल वाल्यू का 60% कोककोला ऐसी अकेली कम्पनी नहीं है आज की तारीक में किसी भी कम्पनी की वाल्यू उसके ब्रांड से ही बनती है अब कोई ब्रांड आखिर इतना बड़ा बनता कैसे है इसकी शुरुआत होती है ब्रांड गाप को बंद करके वो गाप जो स्ट्राटिजी और क्रियाटिविटी के बीच होता है बिस्नेस में दो बाते बहुत माइने रखती है मार्केटिंग और प्रिजनेशन स्ट्राटिजी बनाने वाले लोग आमतोर पर marketing department से जुड़े होते हैं ये लोग analytical और logical होते हैं यानि हम ये कह सकते हैं कि इनके दिमाग की left side ज्यादा active होती है creativity से जुड़े लोग designing और presentation जैसी चीज़े देखते हैं ये लोग imagination, intuition और visual skills के माहिर होते हैं यानि इनका right brain ज्यादा active होता है और जब भी इन दो बिलकुल अलग फभाव की टीमों के बीच तनाव या मतभेद होता है तो brand gap बनने और बढ़ने लगता है शायद आपने भी अपने workplace में इसका अनुभव किया होगा ये भी हो सकता है कि आप कागस पर तो बहुत अच्छा business plan डिवलाप कर लें पर हकीकत में वो ग्राहकों के आगे फेल हो जाए इसके पीछे brand gap का हाथ हो सकता है इस तरह की बातें आज बड़ी समस्या बनती जा रही है क्यूंकि अगर आपका brand ही बिखरा होगा तो आप market में कितने दिन टिक पाएंगे इसे इस तरह से समझ सकते है brand gap वाली कंपनियां अपनी पहचान नहीं बना पाती इसलिए वे ग्राहकों को खुद से जोड नहीं पाती और जब ग्राहक कंपनी से जुड़ते ही नहीं तो वो कंपनी के प्रॉड़क्ट्स भी क्या खरी देंगे एक दो बार ले भी ले पर पर्मनेंट ग्राहक तो नहीं बन पाएंगे लेकिन जाने माने ब्रांट्स के मामले में ऐसा नहीं होता यहां ग्राहकों और कंपनियों के बीच ऐसी कोई दूरी ना के बराबर होती है आसान शब्दों में कहें तो ग्राहकों का उस कंपनी के साथ एक मजबूत कनेक्शन होता है वे जानते हैं कि कंपनी के प्रॉडक्स उनकी कौन सी उमीदों पर खरे उतरते हैं उदारन के लिए कोककोला, आपल और नाइकी जैसे कंपनियों ने ऐसे ब्रैंड की तरह लोगों के दिल और दिमाग में जगा बनाई है कि लोग इनको खुशी, ब्यूटी और स्टाइल का दूसरा नाम मानते हैं यानि वो सब जो लोग अपनी लिए चाहते हैं किसी भी ब्रैंड का मकसद यही होता है कि वो अपनी आकरशक और अलग पहचान बनाए और इसे मेंटेन रखे ऐसे हर बड़े ब्रैंड ने इसके लिए ब्रैंडिंग के पांच नियमों में महारत हासिल की है इनके बारे में आप आने वाले लेसंस में सीखेंगे लोग हर unusual या unexpected चीज़ पर गौर करते हैं आदम समाज के लिए ये आदत उनके survival में काम आई और उनको खतरों से बचाया आज की तारीक में आपका ब्रैंड इस आदत का इस्तवाल अपनी growth के लिए कर सकता है इसलिए दूसरों से अलग होना किसी भी ब्रैंड की सफलता का पहला नियम है आपका ब्रैंड दूसरों से अलग है या नहीं इसे तीन सवालों से समझा जा सकता है अगर आप इनके जवाब प्रभावशाली धंग से नहीं दे सकते तो आप में और दूसरों में कोई फर्क नहीं है पहला सवाल आपकी कंपनी का नाम क्या है? ये सवाल तो बड़ा आसान है आप जॉन डीर है? यानि आपकी कंपनी का नाम है जॉन डीर अगला सवाल आपकी कंपनी क्या करती है? अगर आप इसके जवाब में ये बोल दें कि हम अच्छे ट्राक्टर बनाते हैं या बहुत काम आने वाली चीज़ें बनाते हैं तो इसका मतलब हुआ आपका खेल खत्म यानि ये जवाब यूजलेस है क्योंकि हर कमपनी अच्छे और काम के प्रॉडक्स बनाती है अगर आप ये बोलते हैं कि आपके प्रॉडक्स इन सबसे अच्छे हैं तो फिर से ये यूजलेस जवाब है क्योंकि सब यही बोलते हैं इसका कोई अच्छा और वजंदार बड़े सरल है पर एक दूसरे को कॉंपलिमिन्ट करते हैं। यह जवाब दूसरों से अलग होने के उस बड़े रास्ते की तरफ ले जाता है जो है फोकस्ट रहना। ऐसा ब्रांट अपनी ताकत जानता है। इसे पता होता है कि ये दूसरों से अलग क्यूं है और लोगों के दिलों पर क्यूं छाया हुआ है। अगर जॉन डियर आगे चल कर घर बेचने लगे तो ये भी बाकी रियल एस्टेट कंपनियों की तरह होगी और अपनी खासियत खोदेगी। कुछ लोगों का सोचना ये होता है कि फोकस्ड होने का मतलब है बस एक ही चीज़ पर ध्यान लगा देना, यानि अपने आपको बांध देना। क्यूंकि इसके बाद हमारे पास गिने चुने रास्ते ही बचते हैं, लेकिन सच तो ये है कि यही एक तरीका है जो आपको सबसे अलग बनाता है। वाल्वो का उताहरन लीजे, इस ब्रैंट की खासित ये थी कि उनकी कारे मजबूत थी और मारकेट की वाकी कारों से ज्यादा सेफ थी, यही उनकी पहचान थी। इसके बावजूद उन्होंने हलकी और फैशनेबल कारें डिजाइन की जो काफी ज्यादा अनसेफ थी। उन जो हैं वो बने रहिए, अपना रास्ता और मूल सभाव मत बदलिये। सही कुलाबरेशन किसी ब्रैंट को बड़ा बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। ब्रैंट डिवलप करना किसी एक इंसान के बस की बात नहीं है। इसके लिए तरह तरह की स्किल्स वाले बहुत से ल ब्रैंडिंग का काम आउट्सोर्स कर सकते हैं। ये वन स्टेप शॉप की तरह A to Z solution देती हैं। जैसे इवेंट और पियर से लेकर प्रॉडक्ट डिजाइन और पाकेजिंग तक सब काम देखती है। ये तरीका बड़ा आसान है, लेकिन इसमें कुछ कमिया भी है। किसी एजनसी के साथ काम करें। ब्रैंडिंग एजनसी आपके ब्रैंड की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए, एक्सपर्ट की एक टीम तयार कर देगी। यहां आपकी हर जरूरत के लिए सही तालमेल तो बन जाएगा, पर फिर भी बाहरी हाथों में कंट्रूल देने का रिस्क तो रहेगा। तीसरा तरीका है कि आप ऐसी एक टीम खुद अपनी कंपनी में बनाएं। यह टीम विज्यापन, ब्रैंड आइडेंटिटी, प्रॉड़क्ट डिजाइन, स्ट्राटेजी जैसी जरूरतों पर फोकस करेगी। यानि मार्केटिंग से लेकर डिजाइन के मालिक होते हैं और आपका सीक्रिट कंपनी के अंदर ही रहता है। यहां इस बात पर ध्यान देना जरूरी है कि आने वाले समय में नेट्वर्क ओगनाइजेशन के बढ़ते चलन के साथ कोलाबरेशन मॉडल भी बदल सकते हैं। इसका मतलब है कि अलग-अलग कंपनियां मिलकर ग्राहकों के लिए कोई एक प्रोड़क या सर्विस तयार करते हैं। फिल्म इंडस्री इसका सबसे अच्छा उदाहरन है जहां निर्देशक, कराकार, संगीतकार और ऐसे बहुत से एक्सपर्ट्स मिलकर एक फिल्म बनाते हैं। जब इस फिल्म का प्रोजेक्ट सबसे अच्छा तरीका है लेकिन जब बात ग्राहकों के आती है तो जरूरी नहीं है कि सवाल के जवाब में भी लॉजिक हर बार काम करें कि आपका प्रोड़क्ट सबसे अच्छा क्यूं है। आपको ग्राहकों का दिल जीतना होगा, उनको लुभाना होगा, यहां पर तीस ने नए आइडियास को अमल मिलाने के लिए भी नए तरीके ढूंडने होंगे। इसका मतलब यह भी नहीं है कि अगर दुनिया गोल पहिये बनाती है तो आप उनका आकार ही बदल दे। उनकी मजबूती, क्लीमत और रंग पर काम किया जा सकता है। इंडस्ट्र डिजाइन तक अपने हर रेकॉर्ड में कुछ न कुछ नए किया है। उन्होंने अपने शुरुवाती दौर यानि 1960s के दर्शक में धूम धड़ाके और मौज मस्की वाले गीड बनाए जो ज्यादा तर लोग सुनना चाहते थे। लेकिन समय के साथ नई आवाजों और इंडियन इंस सकते हैं। बात बस इतनी है कि अपने ब्रांट को नया करने के लिए मौजूद हर रास्ते से लाब उठाना चाहिए। ये भी सच है कि बदलाव के साथ रिस्क जुड़ा है। अमेरिका में कहा जाता है नाव को हिलाओ मत। जब कि जापान कहते हैं कि जो कीर दिवार से बा पर लोग इनोवेशन से डरते हैं। लेकिन जब आपका उठाया कदम दूसरों में डर पैता करने लगे तो समझ जाईए कि आपने लीक से हट कर कुछ किया है और लोगों को अपनी तरफ खींचने के लिए सही ट्राक पर चल रहे हैं। फोक्सवागन ने रिस्क और इनोव आपकों के बीच कम्यूनिकेशन ना के बराबर होता था। लेकिन आज की तारीक में इन दोनों के बीच कम्यूनिकेशन बहुत जरूरी है। ये एक फीड़बैक की तरह काम करता है। जब कंपनी अपनी बात रखती हैं तो जवाब में ग्राहक भी अपनी बात रखते यानी अपना response देते हैं। इसलिए चौथा नियम जिसे validation कहा जाता है इतना महत्वपूर है। आपको ये तैय करना होगा कि आपके brand की आवाज हकीकत में दुनिया में भी गुंजे। ना कि ये वस company की meetings में चर्चा का विशय बनकर रह जाए। इसलिए अपने brand को लगातार validate करते रहना जरूरी है। इसके कई तरीके हैं। इनमें से एक है concept test। इसमें अपनी company से बाहर के कम से कम 10 लोगों को शामिल करना चाहिए। उनसे अपने brand का prototype दिखा कर कोई सवाल पूछें। जैसे brand के नाम को लेकर सवाल किया जा सकता है। इसमें group की जगः अलग-अलग व्यक्ति से जुड़ने में मदद मिल जाती है। आपका target है ये समझना कि क्या ज्यादा लोग एक prototype को दूसरे से ज्यादा पसंद करते हैं। इसलिए जानकरी लेने वाले सवाल पूछें। जैसे इस नाम से आपको किस तरह की company का खयाल आता है। या इनने से कौन सा नाम आपको ज्यादा अच्छा लगता है। उनके जवाब देने के बाद हमेशा उनसे इसकी वचह पूछें। Swap test एक और बढ़िया तरीका है। इसमें अपने brand की कोई एक quality जैसे नाम या logo किसी दूसरे competitor brand से बदले। अगर result आपके brand से बहतर या उसके बराबर है, तो आपको पता चल जाएगा कि आपको brand पर अभी और मेहनत करने की ज़रूरत है। ऐसे किसी भी validation test में पांच महत्वपून बातें ढूंडी जाती हैं। फर्स्ट, सबसे अलग नज़राना आपका brand सबसे अलग नज़राना चाहिए। सेकंड, connection यानि brand और products एक दूसरे को compliment करें। जैसे Nike अगर नहाने का साबुन बनने रगे तो काफी अजीब होगा। फर्थ, यादकार होना अगर आप चाहते हैं कि लोग आपके brand को याद रखें तो उनके किसी emotion के साथ उसे जोड़ना होगा। जैसे chocolate और romance या फिर ice cream और बच्पन की यादे। फॉर्थ, flexibility ये देखें कि क्या आपका brand बदलाव के लिए तयार है। फिर्थ, बड़ी scale पर connectivity क्या आपका brand अलग-अलग राकों को target कर सकता है। जैसे बच्चे, युवा, क्या ये एक से ज़्यादा emotions के साथ खुद को जोड़ सकता है। ब्रांट को हमेशा नया बना कर रखें। ब्रांट खुद को किस तरह नया बनाए रखते हैं। आपने चार नियम पढ़ लें। उन पर अच्छी तरह काम भी करना सीख लिया। अब बारी है ब्रांट को नए जैसा बनाए रखने की। दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनी के लिए जरूरी है कि उनका brand लाइप बना रहे। हम भी तो रोज बदलते रहते हैं। हमें से शायद ही कोई ऐसा हो जो लगातार दो दिन एक ही कपड़े पहने। ये बात brand पर भी लागू होती है। जरूरत होने पर brand क्यों नहीं बदलता रह सकता। असल में जो brand हमेशा एक जैसे लगते हैं, उन पर लोगों का भरोसा कम होने रगता है। इसलिए brand में बदलाव करते रहे। गलतियां हो तो भी कोई बात नहीं। गलती करना इंसानी स्वभाव है। इसलिए जब तक brand अपना महत्व बनाए हुए है, छोटी मोटी गलतियां नजरंदास की जा सकती है। Brand कितना updated है, इसका पता लगाने का एक तरीका है, आप इसकी collaborative performance देखे। यानि हर टीम के सदरसे के बीच कितना तालमेल और सहयोग है। आपका लक्ष अंत में यही होना चाहिए कि brand बाहरी दुनिया में और company के अंदर एक सा बना रहे। इक quality आपके brand को और ज्यादा भरोसे मंद बना देगी। ग्रहक भी इसे समझेंगे और अपना प्यार देंगे। बदलाव जरूरी है पर इसका ध्यान रखें कि brand का basic essence बना रहे। यह आपकी जिम्मेदारी है। Brand को बनाए रखने के लिए marketing department नहीं बलकि हर department की जिम्मेदारी तै करें। Brand identity पैदा करने का एक तरीका है कि brand से जुड़ी workshop और seminar आयोजित किये जाए। ताकि कर्मचारी हमेशा इस बात को ध्यान में रखें कि उनका उठाया कदम brand के लिए अच्छा है या बुरा। आप एक chief branding officer भी appoint कर सकते हैं। इस तरह से भी brand को maintain रखा जा सकता है। यह बहुत अनुभाव वाले लोग होते हैं। यह branding के पांच तत्मों को मिला कर आसानी से strategy और creativity के gap को भर सकते हैं। खुल मिला कर एक बहतरीन brand बनाने का इकलौता तरीका है कि आप ऐसा workplace तयार करें जहां सब मिल जुलकर brand को तयार करने में एक दूसरे का साथ दें। जहां strategy और creativity के बीज कोई gap ना रहे। आप branding के 5 नियमों का अच्छी तरह पालन करके आसानी से ऐसा कर सकते हैं। यानि आपको दूसरों से अलग बनना होगा। नए ideas लगाने होंगे, team की तरह काम करना होगा, अपने काम को समय समय पर test करते रहना होगा और brand को नया बनाये रखना होगा। एक बार जब आप ऐसा कर लेते हैं, तो आपको ग्राकों से चुड़ने और market leader बनने में कोई परिशानी नहीं होगी। क्या करें? भे सारे features को avoid करें। वेब डिजाइन करते हुए बहुत से features बनाये जा सकते हैं। आपके पास animation, widgets और ऐसे बहुत से options होते हैं जिनको आसानी से तयार किया जा सकता है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना होगा कि इनमें से कितने ऐसे हैं जो आपके brand से मेर खाते हैं और कौन से बस धेर लगा देते हैं। इसलिए वेब डिजाइन को सरल से सरल रखें।